आप लोग जाहिए और हमारा इस सामान शाहिरत में रख दीजिए जाहिए जाहिए जाह पना आप जा रहे हैं हम रियासत के दोरे से बहुत जल लोट आएंगे आप चिंता मत किजिए और बस अपना खयाल रखिएगा जी और रानी साहबा आपके कहने पर, तिर्फ आपके कहने पर हम अपनी गैरमवजूद्गी में रियासत की बाग दोर शेजादे सलीम के हातों में सौफ़ कर जा रहे पर आप देख लीजेगा, कि हमारे नाम में चार चान लगाने की जगा ये हमारे नाम को चारों खाने चित ना करते जहाँ पना ये क्या? हमेशा सलीम की काबलियत पर शक क्यों करते आप? नहीं नहीं, राणी साहबा कैसी बाते कर रही हैं आप? हम शहदादे सलीम पर कभी शक नहीं करते हैं शुक्रिया बावजूर हमें पुरा यकीन है कि ये कोई ना कोई बेहूद्गी की हरकत जरूर करेंगे शुक्रिया इसलिए हम बीरबल को यहाँ पर इस महल में छोड़ कर जा रहे हैं और हमने बीरबल से कह दिया है इस साहे की तरह शेदादे सलीम के आस पास मंडराते रहे अची बात है अब भाजूर हम से वो चार बाते सीख भी जाएंगे बस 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 अभी लड़का और हम से सहिन नहीं होगा हम चलते हैं हुआ! यहा हुआ? रानी साहिब, आप ऐसे वहां रही है ना, आप ऐसे, अचानक आगे, हम चलते हैं, मस्. अल्विदा? अपना खायाल रखेगा, हाँ, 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 अल्विदा. अल्विदा, जहां बनाओ. हाँ, हो याँ! रानी साहिबा को दाल पाड़ी चूर्मा खाना है, बल्देज जी को बिर्यानी खानी है, वासुजी को खीर खानी है, और सहजादे को अंडे खाने है. अरे भाई, जब नौकरी से लिए पनिसान हो तो छोड़ कि मुने लेते? अरे भाई, प्यास कात्रा हूँ, आसु तो आएंगे ही ना, तलका लगा के. अभी काम करता हूँ, अंडे लाता हूँ, बोडता हूँ, और सहजादे के लिए अंडे का कीला तईयान. मुर्गी ने सोने का अंडा दिया? जमतकार! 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 जदादे सलीम कोई, मुर्गी सोने का अंडा कैसे दे सकते हैं? और आज से पहले यह मुर्गी कहा थी? इसने पहले सोने का अंडा क्यों नहीं दिया? यह सोचने वाली बात. लेकिन बीरबल जी हमारे हाथ में यह जो सबूत है, यह क्या है? तो हम क्यों ना माने कि वह मुर्गी सोने का ही अंडा देती है? और रही बात मुर्गी की तो हमें हमारे खान सामे ने बताया कि उसने यह मुर्गी कुछ दिन पहले खरी दी जब यह एक चूजी थी. अब यह बन गई है मुर्गी, तो जब यह अंडे देने लाइक होई तो उसने अपना सबसे पहला अंडा दिया, वह भी सोने का. राजा बिरगी, आपने सोने के अंडे देने वाली मुर्गी की कहानी तो सुनी होगी. अब हो सकता है मुर्गी भी ऐसी हो, या फिर हो सकता है कि किस्मत वालों को ही ऐसी मुर्गी मिलती हो. हाँ बिरबल जी, क्या पता सलीम भाईसा की किस्मत भी एक्दम तेज हो, इनके तक पे बैठने के कारण यह सा वुआ होगा, है का नहीं? और वैसे भी सलीम भाईसा को मुर्गिया बहुत पसंद है, जब देखो मुर्गियों को दाना डालते रहते हैं. और मुझे तो कलिया पसंद है, कलिया. वासू, हमने सब कुछ सुन लिया है, अब चलो मुर्गा बन जाओ. लेकिन सलीम भाईसा, सलीम! सलीम, सलीम भाईसा नहीं है हम. अब्बा हुजूर ने हमें अपनी जगा पे बिठाया है. इसका मतलब हम बाच्छा सलीम है. बाच्छा सलीम है. अब ये हमारा हुक्म है कि आप मुर्गा बनेंगे अभी. अहां गाना डाले? क्या? शेदाद सलीम हमें इतनी जल्दी किसी नतीजे पर नहीं पहुचना चीए. हम ऐसा करते हैं कि उस मुर्गी को एक अलग कमरे में रखते हैं. ये आप क्या कर रहे हैं? बिरभल जी मुर्गा बनाओ तो मुर्गा बांग तो देगा ना. आप तो जानते हैं कि मैं अपना काम इमानदारी से करता हूँ. अगर नहीं? अब आप कुछ देर के लिए शांत रहें. हां तो शेदाद सलीम हम उस मुर्गी को एक अलग कमरे में रखते हैं कड़ी पहरेदारी में. और उसके बाद भी अगर उस मुर्गी ने सोने कांड़ा दिया, तो हम मान लेंगे के वो मुर्गी सोने कांड़ा देते हैं. हां ठीक है हमें मन्जूर है बीरबल जी हमारा हुक मैं कि उस मुर्गी को अलग कमरे में रखा जाए और उसपे पैनी नजर रखी जाए. तकलिया! हम देख रहे है इस कमरे के अंदर का सारा सामार खाली कर दिया है कमरे के अंसर्स कुछ भी नहीं हो UP कमरा बेगुल खाली है यह जा लोगी यह और याद रहाँ है कमरे के अंदर किसी को जाने की अजासट नहीं सिवाए खान सामा और खान सामा भी सिर्फ मुर्गी के लिए दाना पानी ले खरी अंदर जाएगा उसके ठीक से तलाशी लीजे और फिर उसे अंदर जाने दीजे जी बीबल जी बुर्गी ने फिर से सोने गाना दिया जमाजकार बहुत खोब शाइजादे सलीम बहुत खोब शाइजादे सलीम आपने तो जहाँपना का नाम रौशन कर दिया हाँ सलीम बैसा यहरी अखल कहती है कि आप इस मुर्गी से शादी कर लो फिर आप इस दुनिया के सबसे अमीर आपनी हो जाओगे अगर नहीं और हाँ सोने के अंडे देने वाली मुर्गी के मिलने की खुछी में आप सबको मैं लंडू किलाओंगा मेरे हाथों से बताओ कित में किसमत वाले हो आप लोग है रही अरे वा पीरबल जी आप मान ही गए ना कि मुर्गी सच में सोने का ही अंडा दे रही है आपने पहरा लगवाया आपने खुद कमरे की तहकी कात की तो फिर संदे की वज़ा ही नहीं बची तो हम कुछ बड़ी घोशनाए करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि जब अप्पा हुजूर अपने दोरे से वापिस आए तो हमारा काम देखके हैरत अंगेश चंगेश भौचक के रह जाए वासू जब बताओ इन सब को हमारे नई नई योजनाओं के बारे में जिस पे हम तुरंत तुरंत काम शुरू करना चाहते हैं यह सलेम बाइसा सबसे पहनी है सलीम आवास योजना जिसके तहट गरीबों को घर मुईया करवाए जाएंगे वो भी बिल्कूल मौफ दूसरी योजना सलीम ग्राम विकास योजना जिसके तहट गाउं में बुनियादी सुविनाय मुईया करवाई जाएंगी तीसरी योजना सलीम सडक योजना जिसके तहट बड़े शहरों को सडक से जोड़ागा शैदाओ esasअलीम इन योजना बूरा करने में काफी धन लग जाएगा हमारा खिदाना कहनी हो जाएगा याद रखी शैदाय सलीम एक बादशा की असनी ताकत उसका खजाना ही होती है बीरबल जी आप क्यों घपरा रहे हैं? ये देखी हमारे पास क्या है? सोने का अंडा और सोने के अंडे देने वाली मर्गी भी जो कुछ ही दिनों में हमारा शाही खजाना दुबारा से भर देगी राजा विरबल अप लड़ दुकाईए शैजादाय सलीम जो करना चाहते हैं उन्हें करने दीजिए पासू हम सोच रहे हैं कि इस मुर्गी को भी अपने दरबार के रतनों में शामिल कर लिया जाए सलीम बासा ये बिल्गूल ठीक रहेगा या पता ये खूश होगा सोने की जवा हीरे का अंडा देदे अपड़को एक अड़को एक अड़को सलीम बासा लगता है सोने का अंडा देने वालिया अदे गूटकई सलीम बासा लगता है पुर्गे अंडा देने वालिया एक इतर आई ये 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 अंडा हमारे हात में देगी न ताना में राब माते है की हमें देगी हरा मोझा देगी हरा मोंजा देगी हमें देगी शौर्वारइव आ यद it इंव यद इसने लाइए पोरेज री इन तु chw pent ये जारी है बादब बामुलाहिजा होश यार पड़ोसी मुल्क के राजा राजा अधिराज बिना कुछ बताए बिना कुछ कहे बिना कुछ बोले बिना कोई संदेशा दिये बिना आगाह किये पता नहीं क्यों अच्छानक पधार रहे हैं शहजादे सलीम को राजा अधिराज का प्रणाम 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 अधिराज जी आईए तश्रीफ रखिए अब बताईए यूँ अचानक कैसे आना हुआ हम आपके पास आये हैं शहजादे सलीम क्योंकि हमारे राजी का हिस्सा है बुंदेलपूर जो आपके राजे से सटा है और हम बेचना चाहते हैं और हम ये भी जानते हैं शहजादे सलीम कि उसके अच्छी और सही कीमत आप ही दे सकते हैं क्योंकि आपके पास सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है अरे बुंदेलपूर में तो हमारे अबबा हुजूर को कई सालों से दिल्चस्पी है बताइए कितना दाम चाहिए आपको उसका शहजादे सलीम बुंदेलपूर को हम पचास लाख मोहरों में बेचना चाहते हैं मामुझान, हमारे शाहि खजाने में 50 महरों होंगी ही ना शहादे 50 महरों फचास लाख मोहरे तो हैं लेकिन उसके बाद खजाना खाली हो जाएगा मामुझान तो क्या हुआ आप शाइद भूल रहे हैं कि हमारे पास सोने का अंडा देने वाली मुरूगी है माफ कीजी का शहजादे सलीम पर इतनी जल बाजी में फैसला लेकर हम शाही खसाना खाली नहीं कर सकते हैं जैसी हैसियत बैसी सोच राजा भिरबल शहजादे सलीम की किसमत के तारे अभी बुलंदी पर हैं वो जो चाहते हैं उन्हें करने दीजी अखिरकार वो अपने अब्बा हुज़ूर का सपना ही साकार कर रहे हैं और जब जहापना को ये बात पता चलेगी तो अपने शहजादे पर कितना फक्र करेंगे इसका अंदाजा भी नहीं है राजा भी बॉल आपको अधिराज जी हमें आपकी पेशकष मनजूर है हम आज ही आपके साथ सौदे के दस्तावेस पर दस्तकत करने के लिए तयार है और आपको उसका दाम देने के लिए तयार है क्योंकि शाइखून है हम शेयर सलीम, यह कोई मामूली सौदा नहीं है इस सौदे के दस्तावेस बनाने के लिए हमें थोड़ा समय लगेगा, कम से कम एक दिन जियां शेजादे, लिखा पड़ी में वक्त लगेगा, इसलिए सौदा कल ही हो पाएगा तो ठीक है आदिराज जी, हम कल आपके साथ वो सौदा करेंगे आज रात भर हमने इस कमरे के बाहर सिपाई बनकर पहरा दिया कमरे के अंदर ना कोई आया, ना कोई गया, सिवाए खान सामध, जो दाना पानी लेकर आया थे, और जिसकी तलाशी हमने ठीक से ली इस्चा, कमरे में आने का और कोई रास्ता नहीं वाइस रोशन दान के, लेकिन यहां से कोई नहीं आ सकता क्योंकि इस रोशन दान के उस पार खाई है, इसका मतलब अंदा अंदर लाने का और कोई रास्ता नहीं, अब देखते हैं, कि मुर्गी ने सोने का अंदा दिया या नहीं? कैसे? कि हम एक खावी खेर भाहल विसकी ही तरस अकल भीड़ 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 हाँ तो बीरबल जी उस सौदे के दस्तावेश तैयार हुए या नहीं? शाह सलीम ये सौदा नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता? जब शाह सलीम ने फैसला ले लिया है तो आप कौन होते हैं बीच में टांग अडाने वाले? बल्देव जी सौदा हमारे राज्य के हित्म नहीं है राज अभिरुबन आपको कितनी बार कहना पड़ेगा कि हमारे पास एक मुर्गी है जो सोने का अंडा दे रही है कोई मुर्गी नहीं है जो सोने का अंडा दे रही है मुर्गी अंडा नहीं दे रही है तो अंडा आ कहां से रहा है? वो सोने का अंडा राजा अधिराज दे रहे है अच्छा यह भी सोने का अंडा देते हैं? कल से मैं भी कोशिश करूँगा सोन गंडा देने की हम यहां सौधा करने आये हैं अपना मजाख उड़वाने नहीं राजा अदिराजीब हम आपका मजाख नहीं उड़ा रहे हम बस आपसे एक प्रश्न पूछना चाहते हैं यह बताईए कि कल रात से आपके सेना हमारे सीमा पर तैनात क्यों है बिर्बल जी यह मामूली सी बात है ऐसा अभ्यास हमारे सेना करती रहती है ऐसा अभ्यास आपकी सेना करते रहती है या फिर जान बूच कर तैनाती आज बुंदेलपूर के सौदे में हमारा शाई खजाना खाली हो जाता और यही इसाई वक्त है हम पर हमला करने का है ना हाँ लेकिन बीरबल जी ये ऐसा क्यों करेंगे जबकि इन्हें पता है कि हमारे पास सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है शेदाय सलीम ये एक धोका है फरेव है एक साधिश है जो इन्होंने रची है और इसमें इनका साथ दिया हमारे खान सामाने माराब अबसूर अभाब शेंसादे सलीम एजे हैं आप हम अच्छे हैं आपाबसूर इले ले जा और कैट खाने में डाल दो अरे अबाहुदूर हम हमने आदीराज की सेना पर हमला कर दिया और उसे निस्तो नाबूत कर दिया हमारी गैर मौजूद्गी का फायदा उठाना चाहते थे आप लेकिन बीरपल ने आपको पठखनी दे दी लेकिन कैसे? अगर मुर्गी सोने का अंडा नहीं दे रही थी तो अंडा आ कहां से रहा था? बलदेव जी, आपको तो अब तक पताई हुगा के राजा अधिराज को बास पालने का शौक है बास एक ऐसा पक्षी है बलदेव जी जिसके नाखून बड़े नुकीले होते हैं वो जहां भी बैठता है, जहां भी जाता है अपने नाखून के निशान छोड़ता है उसके नुकीले नाखून से बचने के लिए ये अधिराज जी अपने हाथ में ये दस्ताना पहनते है जब हम उस कमरे में गए जहापर हमने मुर्गी रखी थी तो रशन दान के पास हमें बास के नाखून के निशान मिले जब हमने सोने के अंडे को ध्यान से देखा तो सदे पर भी बास के नाखून के निशान थे राजा बीरबल हम कुछ समझे नहीं हम समझाते हैं बलद की राजा अधिराज अपने बास के पंजों में सोने का अंडा बान देते थे और उसे महल के तरफ उड़ा देते थे खान सामा जब मुर्गी के लिए दाना पानी लेकर कमरे में जाता तो रोशन दान पर वो दाना दाल देता बास उस दाने को चुगने के लिए रोशन दान पर आकर बैठ जाता खान सामा उसके पंजे से वो अंडा निकालता और बास को वापस उडा देता वो सोने का अंडा वो मुर्गी के नीचे रख देता और कम्रे से बाहर निकल जाता और हम सब को ऐसा लगता कि मुर्गी ने सोने का अंडा दिया राजा बिर्बन आज पहली बार ना चाहते हुए भी हमें कहना पड़ेगा कि आपने तो कमाल कर दिया बल्देव जी ये तो हमारा फर्स था लेकिन आपके मुझे से खुद की तारीफ सुनकर हमें बहुत अच्छा लगा कर दो कर दो